हेलो बच्चों, I hope आप सब अच्छे होंगे, आप सबकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। आप सबका टुडे ACADEMY पर स्वागत है। आज गाइस हम सब एक्सरसाइज 10.2 का क्वेश्चन नंबर 10 एंड 11 लेकर प्रेजेंट हैं। आइए क्वेश्चन नंबर 10 सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है prove that the angle between the two tangent drawn from an external point to a circle is supplementary to the angle subtended by the line segment joining the points of contact at the center. तो गाइज अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आइए अपना डायग्राम बनाते हैं। क्वेश्चन कह रहा है we draw एक सर्कल, तो आइए हमने एक सर्कल ड्रा कर लिया जिसका आपका सेंटर पॉइंट आपका ओ है, ठीक है। और कह रहा है कि आपका एक्सटर्नल पॉइंट है, एक्सटर्नल पॉइंट से टू टेंजेंट ड्रा है, ठीक है। तो हमारा ये एक्सटर्नल पॉइंट पी है और फर्स्ट टेंजेंट है P Q and second tangent आपका पी आर है, ओके। उसके बाद गाइज हमने क्या किया, सेंटर ओ से point of contact O, O Q को ज्वाइन किया and point of contact R, O R को ज्वाइन किया, ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है कि जो दो, दोनों टेंजेंट के बीच में एंगल बना है, ठीक है, उसका और angle of point of contact जो बना है सेंटर पर, इन दोनों एंगल का हमें प्रूव करना है कि ये दोनों एंगल आपस में क्या हैं, सप्लीमेंट्री हैं। सप्लीमेंट्री मींस that guys 180 degree. तो हमें देखिए प्रूव करना है angle P plus angle O is equal to 180 degree prove करना है, ठीक है। तो आइए अब हम गिवन that में लिखते हैं, हमें दिया क्या गया है कि a circle, a circle with centre O, two tangent, two tangent, two tangent PQ and PR from external point P. Okay, तो आइए लिखते हैं, हमें प्रूव करना angle P plus angle O is equal to 180 degree. Okay, तो आइए गाइस अब प्रूव करते हैं। हमारा जो फिगर बना देखिए पी क्यू ओ आर, ये क्वाड्रिलेटरल फिगर है, ठीक है। और इसमें गाइस देखिए आपका जो ओ क्यू है आपका पी क्यू पर क्या है, परपेंडिकुलर होता है, ये टेंजेंट है, टेंजेंट पर रेडियस, तो ये आपका 90 डिग्री एंगल होगा। ये भी आपका क्या है, ओ आर जो है पॉइंट ऑफ कंटेक्ट पर क्या है, परपेंडिकुलर होता है, ये आपका 90 डिग्री एंगल होगा, ठीक है। तो आइए पहले इसको हम लिखते हैं, एंगल पी क्यू ओ, ये वाला angle guys is equal to क्या होगा, 90 डिग्री। क्यों होगा? Because radius to tangent to tangent perpendicular point of contact. Okay, similarly guys आपका ये भी होगा angle P R O and angle P R O बराबर 90 डिग्री, सेम आपका आएगा, ठीक है, कि radius to tangent perpendicular point of contact. Okay, तो गाइज अब देखिए आपका ये क्या है, ये क्वाड्रिलेटरल हमारा फिगर है पी आर ओ क्यू, ये क्वाड्रिलेटरल फिगर है। तो आइए लिखते हैं in quadrilateral, in quadrilateral P Q O R, ठीक है, हम जानते हैं sum of angle of quadrilateral equal to होता है 360 डिग्री। ओके, तो आइए देखते हैं angle P O sorry angle P Q O, angle P Q O plus angle Q O R, angle Q O R plus angle P R O plus angle Q P R is equal to 360 degree. ये होगा guys because sum of angles of quadrilateral. Okay, तो अब गाइस ध्यान दीजिए, आइए इसकी वैल्यू पुट करते हैं। हमने एंगल पी ओ क्यू को फाइंड किया है, क्या है 90 डिग्री है, plus angle Q O R, Q O R हमें फाइंड करना है, plus angle P R O, P R O देखिए पी आर ओ हमने फाइंड किया 90 डिग्री है, plus angle Q P R, Q P R हमें फाइंड करना है, इक्वल टू 360 डिग्री। तो गाइस देखिए 90 डिग्री प्लस 90 डिग्री क्या होगा, 180 degree plus angle Q O R plus angle Q P R is equal to क्या होगा गाइस, 360 डिग्री। ओके, आइए जब हम साइड चेंज करेंगे 180 का तो प्लस है सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, angle Q O R plus angle Q P R is equal to 360 degree, और इसे साइड चेंज करेंगे तो माइनस वन एट्टी डिग्री हो जाएगा, ठीक है। आइए angle Q O R plus angle Q P R is equal to 360 से माइनस वन एट्टी होगा तो 180 डिग्री आएगा। ओके, तो अब गाइज आप ध्यान दीजिए, हमने अभी क्या देखा कि हमारा angle, angle Q O R, देखिए एंगल क्यू ओ आर, ये वाला एंगल, इसको हम एंगल क्या लिख सकते हैं, ओ लिख सकते हैं, एंगल ओ लिख सकते हैं, plus angle Q P R plus angle Q P R, ये इसको हम क्या लिख सकते हैं, एंगल पी लिख सकते हैं, angle P is equal to 180 degree. तो गाइस देखिए हमें यही प्रूव करना था, angle P plus angle O R equal to 180 degree. ठीक है, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, angle P plus angle O is equal to 180 degree, ये हमें प्रूव करना था। ओके, तो ये आपका प्रूफ हो गया, hence proved. Okay guys, question clear हुआ होगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। यदि आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर इन्फॉर्म करना। ओके, आइए क्वेश्चन नंबर 11 सॉल्व करते हैं। 11 है prove that the parallelogram circumscribing a circle is a rhombus. ठीक है, तो आइए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अपना डायग्राम बनाते हैं। क्या करा कि एक पैरेललोग्राम है गाइस, तो देखिए हमारा क्या है, A B C D is a parallelogram. Okay, और कह रहा है कि उसमें सर्कमस्क्राइबिंग अ सर्कल, ये देखिए इसमें अंदर जो है पैरेललोग्राम की साइड से टच करके एक सर्कल हमने ड्रा कर लिया है। ठीक है, और हमें प्रूव करना है इज अ रोम्बस, तो हमारा जो पैरेललोग्राम है इसको हमें प्रूव करना है कि ये रोम्बस है। ठीक है, तो आइए अब हम लिखते हैं, हमें दिया क्या गया है गिवन में, गिवन में लिखते हैं A B C D is a parallelogram. Okay, and a circle circumscribing, ठीक है, ओके, ये हमें दिया गया है। तो जब हमारा सर्कल है सर्कमस्क्राइबिंग किया गाइस, तो हमारे जो पैरेललोग्राम की साइड में क्या किया है, टच किया, ये देखिए 4 पॉइंट पर ए बी को हमने टच किया वो किस पर, पी पर, बी सी को टच किया किस पर, क्यू पॉइंट पर, आपका सी डी जो है आर पर, एंड ए डी को उसने टच किया किस पर, पॉइंट एस पर। ओके, तो आइए अब हम देखिए प्रूव क्या करना है। टू प्रूव हमें करना है प्रूव करना है गाइस कि हमारा ए बी सी डी जो है ना, ये एक रोम्बस है। A B C D is a, तो गाइस ये रोम्बस कब होगा, जब इसकी क्या होगी, ऑल साइड्स आर इक्वल होगी। तो हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, A B equal to B C equal to D C equal to A D. Okay, ये चीज़ हमें प्रूफ करना है। तो आइए अब हम प्रूफ करते हैं, आइए हम प्रूफ करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो गाइज हमारा क्या था, ए बी सी डी जो पैरेललोग्राम है, हम जानते हैं कि पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी होती है उसका अपोजिट साइड्स आर इक्वल होता है, ठीक है। हम लिखेंगे A B equal to D C, ये वाली लाइन आपके डी सी के क्या होगी, इक्वल होगी। इसे लेट कर लेंगे क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है। एंड दूसरी side B C is equal to किसके बराबर होगी, ए डी के। A B C equal to क्या होगी, ए डी के इक्वल होगी। इसे हम लेट कर लेंगे क्वेश्चन नंबर 2। ये क्यों होंगे, property of a parallelogram, property of parallelogram, same ये भी होगा गाइस। ओके, तो आइए अब हम देखते हैं कि हमारा जो फिगर है ये क्या है आपका, पॉइंट ए से ए पी बराबर ए क्यू होगा। क्यों? क्योंकि ये आपकी दो टेंजेंट हैं फ्रॉम अ सेम पॉइंट, ठीक है। तो हम लिखेंगे and A P is equal to A S, let करेंगे क्वेश्चन नंबर इसे 3। ये क्यों इक्वल होगा, because tangents from same point. Okay, आइए देखते हैं। सिमिलरली हम क्या लेंगे, पॉइंट बी लेंगे, तो पॉइंट बी क्या होगा, B P equal to B Q होगा। इसे लेट कर लेंगे इक्वेशन नंबर 4। ये भी क्या होगा गाइस, सेम इसकी प्रॉपर्टी होगी। आइए गाइस हम क्या करेंगे, सी पॉइंट्स लेंगे तो क्या होगा, C Q equal to C R होगा, ठीक है। तो आप लेंगे हम C R is equal to C Q, इसे लेट कर लेंगे क्वेश्चन नंबर 5। ये भी क्यों इक्वल होगा, क्योंकि tangent from the same point है। ओके, तो आइए अब हम गाइस क्या लेंगे, आपका डी पॉइंट लेंगे। क्या लेंगे, डी पॉइंट। तो जब डी पॉइंट लेंगे तो D R equal to D S होगा।
D R equal to D S होगा। ये इसे हम लेट कर लेंगे question number six because tangent from a same point. Okay, आइए देखिए question three four five and six, ठीक है। इनके क्वेश्चन में क्या है, लेफ्ट हैंड साइड बराबर है राइट हैंड साइड के, तो इन्हें हम क्या कर लेंगे, एडिंग कर लेंगे। Adding equation third, fourth, fifth and six, ठीक है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में ऐड करेंगे, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड में ऐड करेंगे। तो आइए देखते हैं, A P plus B P plus C R plus D R is equal to A S plus B Q plus C Q plus D S. Okay guys, जो हमने ऐड कर लिया। आइए गाइस देखते हैं अपने डायग्राम में अब हमारा क्या है, A P plus B P हम क्या लिख सकते हैं, ए बी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आइए ए पी और बी पी का स्थान क्या लिखेंगे, ए बी लिखेंगे प्लस गाइस। तो आइए दोबारा अपने डायग्राम में देखते हैं, आपका C R plus D R है, तो आप देखिए C R plus D R है, तो इसके रिप्लेस क्या लिख सकते हैं हम, डी सी लिख सकते हैं, D C is equal to इन दोनों के स्थान पे। तो आइए अब गाइस देखते हैं क्या है आपका, ए एस प्लस आपका डी एस है, A S plus D S. तो आइए फिगर में देखते हैं आपका है, देखिए ए एस प्लस आपका डी एस क्या लिख सकते हैं हम, ए डी लिख सकते हैं, ठीक है, ए डी लिख सकते हैं। ओके, तो आइए हमारे क्वेश्चन देखिए क्या है, B Q plus C Q, diagram में देखिए बेटा, बी क्यू आपका ये है और आपका सी क्यू ये है, इन दोनों के स्थान पर क्या लिख सकते हैं, बी सी लिख सकते हैं प्लस बी सी लिख सकते हैं, ठीक है। आइए नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं गाइस, देखिए A B plus D C है, तो अभी हमने देखा, देखिए प्रूव किया था कि ए बी इक्वल टू आपका डी सी है, क्यों है, प्रॉपर्टी ऑफ अ पैरेललोग्राम, ठीक है। तो A B equal to D C है, तो हम क्या कर सकते हैं, डी सी के रिप्लेस कर सकते हैं ए बी को, ठीक है। तो लिखते हैं A B plus D C के स्थान क्या लिखेंगे आप, ए बी लिखेंगे, क्यों, ये आपकी क्वेश्चन वन से, ठीक है, is equal to, आइए देखिए आप, आपका क्या है, A D plus B C है। तो आइए यहीं पर आप देखिए हमने क्या प्रूव किया था, base B C equal to A D, question number second में B C equal to A D, तो हम ए डी के रिप्लेस क्या लिख सकते हैं गाइस, बी सी लिख सकते हैं। ए डी के स्थान क्या लिखेंगे हम, बी सी लिखेंगे, B C plus B C. Okay, अब अब गाइस देखिए A B plus A B इसे ऐड कर देंगे, टू ए बी होगा ए बी इक्वल टू, और two B C plus B C है तो इसे ऐड करेंगे टू बी सी होगा, तो दोनों साइड आपका टू है गाइस तो कट जाएगा, तो क्या आ गया A B is equal to आपका बी सी आ गया, ठीक है। तो ऐड कर लेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, ओके। तो अब गाइज आप ध्यान दीजिए, देखिए कि हमने क्या लिखा था, एक क्वेश्चन नंबर वन में क्या लिया था, देखिए क्वेश्चन नंबर वन हमारा था A B equal to D C, B C equal to A D. तो अब अगर हमारा A B equal to B C हो गया, A B equal to B C हो गया, तो डी सी और ए डी भी हमारा बराबर होगा। तो हम लिख सकते हैं क्या, from equation first, second and seven लिख सकते हैं क्या, A B is equal to B C is equal to D C is equal to A D. तो गाइस जब हमारी इस फिगर की ऑल साइड सारी क्या हो गई, सभी साइड्स इसकी इक्वल हो गई। और देखिए हमने यही प्रूव करना था, A B equal to B C, B C equal to D C and D C equal to A D. Okay, जो हमारा ये प्रूव हो गया ऑल साइड्स, तो हम लिख सकते हैं hence, hence A B C D is a rhombus. Okay guys, I hope आप सबको क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। थैंक्स ऑल ऑफ यू, सभी को राम राम।